नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtas way में। तो चलिए दोस्तों, आज के video में हम जानेंगे कि कौन सी ऐसी आठ हमारी बुरी आदतें हैं। हम महिलाओं की ही ले लीजिए या साथ में पुरुष भी ध्यान दे सकते हैं। कौन सी ऐसी हमारी आठ बुरी आदतें हैं जो जीवन में हमें कभी आगे नहीं बढ़ने देते, ना एक सक्सेस इंसान बनने देते हैं। तो वो कौन सी आदतें हैं हमें ज़रूर सुधारनी चाहिए या ध्यान रखते हुए करनी चाहिए। क्या आपके साथ भी ये चीज़ होता है? तो आप लोग ध्यान से पहले सुन लीजिएगा कि ये सही बात है या गलत है, ऐसा होता है या नहीं होता है। ज़रूर होता होगा किसी न किसी के साथ। तो वो कौन सी हमारी आठ बुरी आदतें हैं आज हम इस video में जानेंगे। तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा video पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे video के नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और वो आठों महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं जो हमसे गलती हो जाती है। सबसे हमारी पहली आदत कि देखिए, हम अपने लिए तो बहुत ही कॉस्टली अच्छी अच्छी चीज़ें खरीदते हैं, लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि किसी के भी बेटी के, अगर आपके रिश्तेदारी में शादी है, आपकी बहन का, आपके ननद के बेटी का, या आपके बुआ सास का, या जो भी ले लीजिए, किसी के भी अगर बेटी की शादी है, विवाह है, तो कोशिश करें कि खुद थोड़ा आप साधारण ही पहन लीजिए। ये चीज़ लोगों से बहुत कम लोग ऐसा त्याग करेंगे। आप पहनिए, आपको जितना का पहनना है पहनिए, लेकिन किसी भी बहन बेटी के विवाह में ना हमें अच्छी चीज़ें देनी चाहिए। वो बहुत आपको कीमती नहीं बोलूँगी कि सोना चांदी करोड़ों का चीज़ दीजिए, दस हज़ार की साड़ी दीजिए, लेकिन जो भी दीजिएगा ना कि ऐसा दीजिएगा कि वो आदमी थोड़ा सोचे कि हाँ ये पहन सकते हैं। आप एक ही साड़ी दीजिए लेकिन थोड़ा अच्छा दीजिएगा, क्योंकि लोगों की एक ऐसी आदत है ना, सभी का तो नहीं कहूँगी, बक्सा भर के दे देते हैं कि इसमें पांच साड़ी दे दिए, आठ साड़ी दे दिए, ये दे दिए, वो दे दिए, लेकिन कोई भी साड़ी हो, कपड़ा हो, सूट हो, ढंग का नहीं रहता। तो वैसी गलती आप ना कीजिए, भले ही एक ही दीजिए किसी को भी, क्योंकि वो आप कन्या के लिए दे रहे हैं, कन्या दान पे दे रहे हैं, बहुत बड़ा दान माना जाता है बेटी के विवाह में अगर आप दान करते हैं तो, तो आपसे रुपया पैसा जो बन पड़ता है वो तो आपकी इच्छा मर्जी है, लेकिन जो भी वस्त्र वगैरह देते हैं ना, थोड़ा सा अपने हैसियत के अनुसार आपको देनी चाहिए। ऐसा नहीं कि भगवान ने आपको सब कुछ दिया है और केवल हम फॉर्मेलिटी कर रहे हैं, तो ये बहुत भारी गलती है। पैसा यहीं धरती पे ही धन दौलत आदमी का रह जाता है, लेकिन जो अपने हाथों से हम दान पुण्य करके जो जस कमा के जाएंगे ना, वही पीछे से लोग हमारा नाम लेंगे। तो इसलिए अपने थोड़ा हम कम ही अच्छा पहनेंगे, कम ही खरीदेंगे, लेकिन दूसरे को दीजिए तो थोड़ा ठीक ठाक चीज़ें दीजिए। वो दान के लिए हो गई, मतलब कोई दान भी आप करते हैं तो ब्राह्मण को ही देते हैं तो क्या हुआ, एक पत्ता बिंदी सिंदूर भी देते हैं तो ऐसा नहीं दान वाली मतलब कहकर चीज़ें खरीदे, एक ही दीजिए लेकिन अच्छा दीजिए, या मत दीजिए वो ज़्यादा बढ़िया है, उसके जगह पे आप पैसा दे दीजिए। लेकिन उल्टे सीधे चीज़ें अगर आप किसी को देते हैं ना, बातों को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा कि ऐसा होता है कि नहीं होता है। फिर लोग इधर मुंह बनाते हैं उधर मुंह बनाते हैं कि क्या होगा, और आप उनको देते हैं वो किसी दूसरे को देते हैं, वो तीसरे को देते हैं, कोई पहनता नहीं है। तो इसलिए किसी को कुछ भी दे तो ऐसा दे कि वो आदमी कहे कि हाँ इस आदमी ने दिया है और ये पहनने लायक है। आप दस रुपए की ही चीज़ दीजिए, लेकिन थोड़ा ठीक ठाक दीजिए कि जैसा आप यूज करते हैं उससे थोड़ा सा मिलता जुलता ही आपको किसी को देनी चाहिए। और बेटी के विवाह में तो कभी भी कंजूसी नहीं करनी चाहिए। जितना भगवान ने दिया आप दीजिएगा ना, उसका डबल आपको मुनाफा होगा, लिख कर रख लीजिएगा। क्योंकि लड़कियों के विवाह में हमें ज़रूर दान करनी चाहिए और अच्छी चीज़ें देनी चाहिए, ठीक है। भले ही एक बक्सा आप लोग भर के ना दें, थोड़ा ही चीज़ें दें, अच्छी चीज़ें दें। अगर नहीं है तब तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन अगर है तो ऐसी गलती कभी मत कीजिएगा। तो ये हो गया हमारी पहली गलती। दूसरी गलती क्या है कि देखिए, एक एक लोगों की आदत होती है कि अगर कोई आपको बुरा सामान दिया या कोई चीज़ दिया, गिफ्ट दिया, तो हम क्या करते हैं, कहते हैं कि एकदम वैसा ही देंगे, उसने ऐसा दिया है, ऐसी साड़ी दी है, ऐसा गिफ्ट दिया है तो हम भी वैसा ही देंगे। जी नहीं, उनको जितना समझ में आया सामने वाले को, जैसा उनको लगा तो उन्होंने अपने बजट के अनुसार आपको दे दिया। लेकिन आप कभी ठीक मिलता जुलता या ठीक वही चीज़ आपको ले जाकर वापस नहीं करनी चाहिए। बहुत बुरी आदत है, लेकिन कई ऐसे लोग हैं ना जिद में ऐसा करते हैं कि वो आदमी दिया है ना, हम ठीक यही वापस कर देंगे। मतलब आप गांव घर का जब ये सब चीज़ देखेंगे ना तो मन कैसा हो जाता है कि कैसे लोग हैं। तो ठीक है, उनको जितना बुद्धि आया, जितना उनको विचार आया उन्होंने दिया, लेकिन आप अच्छा विचार दिखाइए ना, आप थोड़ा उनसे बढ़कर कुछ कीजिए ना। ऐसा नहीं है कि वो दिए तो हम ठीक एकदम उसके अपोजिट एकदम वैसा ही दे देंगे ना, ये बहुत बुरी आदत है। ऐसा अगर आप लोग करते हैं तो प्लीज़ मत कीजिएगा, नहीं तो जीवन में कभी भगवान आपको आगे नहीं बढ़ने देंगे। हमारा जैसा सोच है, हमारा जैसा विचार है, हम वैसा करेंगे। हम क्यों, क्यों किसी ने हमारे साथ गलत किया तो हम क्यों उसके साथ गलत करेंगे, कभी नहीं करनी है, ठीक है। तो ऐसा मत कीजिए, जिसका जैसा है वैसा वापस ना करें। आपका जितना भगवान ने औकात दिया है उस लायक चीज़ आपको वापस करनी चाहिए। तो ये हो गई हमारी दूसरी गलती। तीसरी गलती क्या है कि देखिए, एक चीज़ और आपको समझा दूं कि किसी के खुशी में हमें खुश होनी चाहिए। हर आदमी इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर किसी के यहाँ बच्चा हुआ है, शादी विवाह है या जो भी है, उसमें हमें ज़रूर खुश होनी चाहिए। आपके जो भी रिश्तेदार हैं या जो भी है, अगर आपको बुलाए हैं तो उसमें शामिल होइए। अगर समय है तब किसी के भी खुशियों में हमें शामिल होनी चाहिए और खुश होनी चाहिए। और जाकर कभी भी उस खुशी में आपको जैसे ना कलह का माहौल पैदा नहीं करनी है। बहुत सारे लोग हैं, ठान देते हैं, गुस्सा हो जाते हैं, बात नहीं करते हैं, ये सेवा हमारा नहीं हुआ, ये आदर नहीं हुआ, ऐसा सब किसी के मतलब अगर बेटी की शादी है तब तो आपको बिल्कुल ही इन सभी बातों पर ध्यान नहीं देनी चाहिए कि किसने सेवा नहीं किया, किसने हमको नाश्ता नहीं दिया, किसने मिठाई नहीं दिया। ये सब चीज़ें एकदम इग्नोर कीजिए, क्योंकि जगकर्ता जो है ना, जिनके अनुष्ठान रहता है, विवाह शादी रहता है, उनका दिमाग काम नहीं करता, उनके ऊपर हज़ार चिंताएं, हज़ार काम रहता है, तो वो सामने कुछ देखते भी हैं ना, फिर भी उनको समझ में नहीं आता। तो ये चीज़ आपको समझनी चाहिए कि वो आदमी एकदम नर्वस है, उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और अगर बेटी की शादी हो तो और जो माँ होते हैं, पिताजी होते हैं, एकदम मतलब नर्वस हो जाते हैं, उनको कुछ भी समझ समझ में नहीं आता। यहाँ गलती भी हो रहा है फिर भी वो गलती करते जाते हैं, उन्हें समझ, तो कभी भी उनको ब्लेम ना करें, उनके ऊपर दोष ना लगाएं, क्योंकि वो इतना ज़्यादा मतलब उनके ऊपर प्रेशर रहता है और काम रहता है ना, एक तो बेटी की विदाई भी करनी होती है, तो बहुत ज़्यादा चिंता करते हैं। तो ये भी गलती हमारे द्वारा नहीं होनी चाहिए। अगर आप उनके घर के रिश्तेदार हैं तो कभी जाकर विवाह शादी में किसी भी बात को लेकर आपको गुस्सा नहीं होनी चाहिए, नाराज़ नहीं होनी चाहिए और ना कि उस खुशी में आपको कलह का माहौल पैदा करनी चाहिए। ये भी गलती आप लोग ध्यान रखिएगा कि आपके द्वारा नहीं होनी चाहिए। तो ये हो गई हमारी तीसरी गलती, ठीक है। चौथा चीज़ क्या है कि देखिए, बहुत सारा भोजन लेकर किसी के घर आप गेस्ट बनकर जा रहे हैं या कहीं कुछ खा रहे हैं या रेस्टोरेंट में भी बहुत सारे खाना का वेस्ट ना करें। आप वो बचेगा तो आपको मालूम है ना कि आजकल बहुत सारे संस्थाएं बने हुए हैं जहां फ़ोन कर दो तो बचे हुए खाना ले जाकर गरीब बच्चों को अनाथालय में इधर उधर खिला देते हैं। तो ऐसा नहीं कि दूसरे घर हम खाने आए हैं तो बहुत सारी चीज़ें ले लिए, प्लेट पूरा ऊपर तक भर लिए और खाना को हम वेस्ट कर दिए। जितना अपने घर में आप दया से मतलब खाते हैं ना कि हम बर्बाद ना करें, ठीक दूसरे के भी पार्टी में, विवाह में, आयोजन में, बर्थडे में, मतलब किसी भी चीज़ में या गेस्ट बनकर जा रहे हैं ऐसे, तो आपको कभी भोजन लेकर नुकसान नहीं करनी चाहिए। हमें अपने तरफ से पूरी कोशिश करनी चाहिए। ऐसा नहीं कि दूसरे का अनाज है, दूसरे का चीज़ है तो क्यों ना लेकर बर्बाद कर दे। ये भी हमारी एक बहुत बुरी आदत है। और कई लोग हैं, उस आदमी का अगर वो चीज़ कम पड़ जाएगा ना तो उसका इज्जत चला जाएगा, लेकिन सामने वाला ले लेकर ले लेकर प्लेट में बर्बाद जो कर देते हैं ना, ये बहुत गलत है।
अगर एक चीज़ कम पड़ जाता है तो पूरी दुनिया उसी के पीछे पड़ जाएगी। तो इसलिए किसी के चीज़ों को अपना समझिए, बर्बाद मत कीजिएगा। जो भी लोग ये गलती करते हैं आज से ध्यान रखिएगा। देखिए मेरी बातें बहुत सारे लोगों को कहीं पसंद ना आए, लेकिन आप गौर कीजिएगा कि ये सही है या गलत है, ठीक है। और दोस्तों आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर video पसंद आता है तो चैनल को पक्का सब्सक्राइब कर दीजिएगा और video को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत अधिक हिम्मत और प्रेरणा मिलती है, तो ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए अब आगे जान लेते हैं अगली गलती हमारी क्या है। अगली गलती है कि देखिए हमें बहुत अधिक साफ सफाई नहीं करनी है। बहुत ज़्यादा साफ सफाई के पीछे अगर आप पागल हो, मतलब जैसे बने रहते हैं ना, वो भी हमारे घर को कभी आगे बढ़ने नहीं देता, बढ़ोतरी नहीं होता घर में। तो हमें लिमिट में, इतना ज़्यादा सफाई के पीछे हम बच्चों को मार दिए, गुस्सा कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वैसी सफाई की ज़रूरत नहीं है। जब हमारे घर में घर परिवार के लोग रहेंगे तो घर गंदा होगा ही। और ये भी बहुत सौभाग्य की बात है कि हमारा घर गंदा हो और दोनों समय हम साफ करें, सफाई करें, बच्चे रहें, बाल बच्चे रहेंगे, परिवार फैमिली रहेगा, तभी तो हमारे घर में गंदगी भी होगा। जब परिवार ही नहीं रहेगा तो, तो सजा रहेगा आपका घर परमानेंट, आप ऑर्गेनाइज करके रखिएगा, वैसे ऑर्गेनाइज घर का क्या फ़ायदा। तो इसलिए कभी भी घर के सफाई के पीछे हमें बहुत अधिक सफाई के पीछे पागल नहीं होनी है। मैं ये चीज़ बता चुकी हूँ, फिर भी इस video में मैं आपको बता दे रही हूँ, ये भी हमारी एक गलती है हम महिलाओं की, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। अगली गलती क्या है कि पानी की बर्बादी ना करें। जितना पानी है आपके पास, बहुत ज़्यादा पानी है, आपको पानी की कमी नहीं है, आपके बिल्डिंग में पानी बहुत आता है या हैंड पंप है या जो भी है, कभी भी पानी को बर्बाद ना करें, नहीं तो पानी की बर्बादी आपको कभी सफलता तक पहुँचने नहीं देगा, ऊंचाइयों तक आप पहुँच नहीं सकते। अगर मान लीजिए पति बहुत ही मेहनत कर रहे हैं और पत्नी इधर घर में दिन रात पानी गिरा गिरा रही है, दिन रात सफाई कर रही है, दिन रात कपड़े धो रही है, तो पोछा मार रही है, बाहर धो रही है, तो पानी उतना ही गिराना है लिमिट में। दिन रात अगर आप पानी गिराइएगा तो इस आदत को एकदम सुधार लीजिएगा और गौर करके देखिएगा, जो लोग भी बहुत ज़्यादा पानी गिराते हैं ना, मतलब क्या आप बताएं कितना बुरा उनके साथ होता है, कभी ना करें। तो ये हो गया हमारा एक और बुरी आदत। अगली आदत क्या है कि कोई भी अगर मान लीजिए कोई चीज़ आपको बताना नहीं चाह रहा है कि आप एक बार पूछे फिर उस आदमी ने इग्नोर कर दिया, तो बार बार उस आदमी को ना परेशान नहीं करनी चाहिए। सर मतलब उसको शर्मिंदगी महसूस ना हो बार बार पूछ कर, वो बताना नहीं चाह रहा है और आप जो है बार बार वही बात ला रहे हैं, तो देखिए समझदारी से आपको काम लेनी चाहिए। अगर सामने वाला नहीं बताना चाहता है तो देखिए समझदार के लिए एक इशारा काफ़ी होता है। तो ये आप समझ जाइए कि ये आदमी अभी इस सिचुएशन में नहीं है, वो किसी भी प्रकार की बात हो, विवाह शादी को लेकर हो या नौकरी चाकरी को लेकर हो या घर की कोई भी बात अगर वो आदमी बताना नहीं चाहता तो आपको बार बार उसको खुरेद करना, पूछनी नहीं चाहिए। ये भी बहुत बुरी आदत है हमारी, ठीक है। इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा और video को ध्यान से सुनिएगा, एकदम आपकी आंखें खुल जाएंगी। जो लोग भी ये गलती करते हैं ना, वो ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगली चीज़ क्या है कि देखिए, हमें कभी किसी के चक्कर में नहीं रहनी है कि एक एक लोगों की आदत है ना, खाते हैं अपने घर और हाथ धोते हैं दूसरे घर। जैसे ना मतलब वो खाते हैं जब तक इधर उधर ताक झांक नहीं करते हैं, उनका पेट का जो भोजन है ना पचता नहीं है। आप अपने घर में खाइए ना, अपना रूटीन फॉलो कीजिए ना, इधर विंडो पे झांकेंगे, उधर गेट पर जाकर झांकेंगे, किसकी बहू मार्केट गई, किसका हस्बैंड कहाँ गया, कौन किसकी बहू मतलब बीवी कहाँ जा रही है, पत्नी, किसकी बेटी एग्ज़ाम देने गई, ऐसे सब क्या ज़रूरत है। भगवान का नाम लीजिए ना, अगर फ्री समय है तो रामायण जी को पढ़िए ना, रामायण लेकर सुंदरकांड का पाठ कीजिए, गीता का पाठ कीजिए। क्या ज़रूरत है समय मिले तो इधर विंडो पे मुंह लगाना, उधर गेट में झांक ताक झांक करना, ये तो बहुत गलत है ना। तो एक एक लोग हैं, उनको जब तक ताक झांक नहीं करेंगे उनके पेट का जो पानी है ना पचता नहीं है। तो अगर ऐसी सब गलत मतलब गलत आदतें आपके अंदर है तो प्लीज़ सुधार लीजिए, और आप सुधार कर देखिए आपका जीवन धरती पर ही स्वर्ग बन जाएगा। एक बार सुधार कर देखिए, क्योंकि हम सब पूजा पाठ सब निश्चल भाव से करते ही रह जाते हैं, लेकिन ये छोटी छोटी जो हमारे अंदर बुरी आदतें भरी रहती है ना, और ख़ास तौर महिलाओं के अंदर कि वो ऐसा की है तो हम ऐसा ही करेंगे, वो उसने ऐसा बोला है तो हम मत बोलिए, सह जाइए। आप अपनी तरफ से फूल बोइए, जो आपको कांटा बो रहा है बो कर देखिए, और आपका न्याय कौन करेगा? भगवान करेंगे। भगवान पे भरोसा रखिए ना, दान कीजिए, किसी के बेटी बहन के विवाह में अच्छी चीज़ें दीजिए, दे कर देखिए, देखिए आपको डबल उसका फ़ायदा होगा, आप आजमा कर देखिएगा। तो ये हो गया हमारा एक और नियम कि आपको ताक झांक बिल्कुल किसी के लाइफ में नहीं करनी है। अगली चीज़ क्या है कि कोई भी अगर मान लीजिए कि जा रहा है यात्रा बनाकर, लेडीज हो, जेंट्स हो, बच्चा हो, जो भी हो, तो आपको पीछे से कभी किसी को टोकनी नहीं चाहिए। ये भी एक हमारी आदत है, समझ में नहीं आता झट से बोल देते हैं रुकिए ना, सुनिए ना, ये ले लीजिए, वो ले लीजिए। तो जान लीजिए वो आदमी जा रहा है नहीं, जिस काम के लिए वो काम होना बहुत ही मतलब असंभव हो जाता है। तो उस काम में अगर सफलता चाहते हैं ना तो कभी किसी को पीछे से आपको टोकनी नहीं चाहिए, ठीक है। इस बात का आप लोग कान खोलकर गौर करके ध्यान रखिएगा। जानबूझकर हम नहीं करते, लेकिन ऐसा प्रैक्टिस सा बन जाता है ना कि हम झट से उसको टोक देते हैं। मत टोकिएगा। और जाने के बाद कभी किसी के भी जाने के बाद, गेस्ट हो, अतिथि हो, बच्चा हो, जो तुरंत झाड़ू ना लगाएं। ये चीज़ तो मैं बता चुकी हूँ, फिर भी एक बार याद दिला रही हूँ जो भी मेरे न्यू सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए कि किसी के घर से निकलते झाड़ू नहीं लगानी चाहिए, बहुत अधिक अशुभ होता है और टोकनी नहीं चाहिए, ठीक है। तो यही हमारे कुछ आठ बुरी आदतें थी जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी। आशा करती हूँ कि इससे आप लोगों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए video में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। धन्यवाद।